हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में भी आप 67वीं bpsc के लिए टॉप थर्टी क्वेश्चन देख रहे हो। हर एक क्वेश्चन के साथ उसके बारे में एक्स्ट्रा फैक्ट बताया गया है। हर बार की तरह सेम आज का क्लास है, ध्यान से देखिए, समझिएगा। आपके 67वीं bpsc और Cdpo के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल करने वाला रहेगा आज का क्लास। देखिए, सबसे पहला सवाल है, ताम्रपाषाणिक स्थलों में अनाज का सबसे बड़ा जो साक्ष्य है वो किस स्थल से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी बिल्कुल सही हो जाएगा, नवदा टोली। नाम ध्यान रखिएगा। देखिए, नवदा टोली जो है नर्मदा नदी के ही किनारे में स्थित है। अगर पूछे कहाँ पर है तो ध्यान रखना है कि नर्मदा नदी के ही तट पर है, ठीक है, किनारे में है। यहाँ से अनाज के सबसे बड़े साक्ष्य मिले हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि चौदहवीं सदी का बोगाज कुई अभिलेख जो है वो कहाँ से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, एशिया माइनर से। देखिए, बोगाज कोई अभिलेख एशिया माइनर क्षेत्र, यानी कि अगर पूछते पूछ ले कहाँ से, तो तुर्की आपको ध्यान रखना है, ठीक है, कहाँ से, तो तुर्की से प्राप्त हुआ है। यह अभिलेख अगर पूछ ले कि कितना पुराना है, यह भी पूछ सकता है आपसे, तो चौदह सौ ईसा पूर्व आपको ध्यान रखना है, ठीक है, चौदह सौ ईसा पूर्व का है। इस अभिलेख से मतलब यह कहिए कि आप अनुमान लगाया गया कि आर्य का जो मूल प्रदेश है वो कौन सा था। अगर आर्य का मूल जो प्रदेश है यानी वो कहाँ से आए थे, कहाँ के रहने वाले थे, तो मध्य एशिया पता चलता है। किससे पता चलता है? इसी से, एशिया माइनर से, ठीक है, मध्य एशिया के रहने वाले थे। इस पर जो है इंद्र, वरुण, मित्र हो गया और ये नासत्य देवता है, इन सब के बारे में मतलब दिया हुआ है, उस पर उल्लेख है इसके बारे में, यहीं से मिला है, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने संपूर्ण श्रीलंका पर विजय प्राप्त किया। यहाँ पे समझिएगा, यहाँ से पे आपसे पूछा है कि संपूर्ण श्रीलंका पर, तो समझ लीजिए सबसे पहले कुछ बात ध्यान से समझिएगा। देखिए, सबसे पहले श्रीलंका पर अगर विजय पूछता है आपसे तो राजराज प्रथम हो जाएगा, समझिएगा। अगर बस आपसे विजय पूछता है तो राजराज प्रथम है, बट अगर पूछ ले कि संपूर्ण श्रीलंका पर विजय करने वाले कौन थे, किसे श्रेय जाता है, तो राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पे हो जाएगा सही जवाब, ठीक है। देखिए, आपको पता होना चाहिए कि चोल वंश की जो स्थापना है वो कब हुई थी, तो नौवीं शताब्दी में हुआ था, ठीक है। चोल वंश की स्थापना कब? नौवीं शताब्दी में हुआ था। अगर पूछे किसने किया था, पूछता ही है, इसीलिए समझते चलिएगा। विजयालय नाम था उनका, ठीक है, विजयालय ने किया था। और चोल साम्राज्य का जो सबसे बड़ा मतलब खासियत था वो क्या था, तो स्थानीय स्वशासन था, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय दर्शन के प्रवर्तक निम्नलिखित में से कौन है?
ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। गौतम न्याय दर्शन के रचयिता कौन है? महर्षि अक्षपाद गौतम नाम है, ठीक है। नाम उनका पूरा क्या था? तो महर्षि अक्षपाद, ध्यान रखिएगा, ठीक है। महर्षि अक्षपाद उनका नाम था, महर्षि अक्षपाद गौतम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि समस्त राजगीर, नहीं नहीं माफ कीजिएगा, समस्त ये जो आ, मसस्त जागीर है, मसस्त जागीर की शुरुआत किस मुगल ने की थी? मसस्त कहिए या फिर आप इसको एक और उच्च इसका मतलब लिखा जाता है इस तरह से मसर्त करके। तो देखिए मसस्त या फिर मसर्त जागीर की शुरुआत जो है वो मुगल बादशाह औरंगजेब ने किया था। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब। आपको पता होना चाहिए कि औरंगजेब जो हैं मुगल साम्राज्य पर सबसे अगर ज़्यादा पूछता है कि लंबे समय तक शासन करने वाले में किस नंबर पे आते हैं, तो देखिए ये नंबर सेकेंड पे है, ठीक है। अकबर जो है नंबर फर्स्ट पे है। अकबर सबसे ज़्यादा अधिक लंबे लंबे समय तक शासन किए थे और उसके बाद सेकेंड नंबर पे औरंगजेब नहीं किए थे। इन्होंने जजिया कर को गैर मुस्लिम पर फिर से लगा दिया गया था, ठीक है, लगा दिया था। और औरंगजेब का एक नाम आप जान लीजिए, इसे जिंदा पीर नाम से भी इन्हें जाना जाता है। अगर पूछ ले कि जिंदा पीर कौन थे तो औरंगजेब आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नामचा बरवा हिमालय के किस श्रेणी में स्थित है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा सही जवाब। हिमाद्री कहिए या फिर वृहद हिमालय में है। समझिएगा यह हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी है, ठीक है, हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी है, ठीक है। और इसमें जो है जैसे एवरेस्ट है, कंचनजंगा है, नंगा पर्वत हो गया, नामचा बरवा जो आप देख रहे हैं, ये सारे काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण शिखर हैं उसके। नेक्स्ट है कि पटना के समीप गंगा नदी में, पटना के समीप गंगा नदी में बताना है कि किस दिशा से आकर गंडक नदी जो है वो मिलती है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, बिल्कुल सही, उत्तर दिशा से। अब देखिए बिहार में गंगा नदी में उत्तर दिशा से अगर पूछता है आकर मिलने वाली नदियाँ कौन कौन सी है, तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कौन सा, देखते चलिएगा। उत्तर दिशा से पूछा है तो उत्तर से पहले आप जान लीजिए, सबसे पहले आपका हो जाएगा घाघरा, गंडक है, फिर फिर आपका हो जाएगा बूढ़ी गंडक, बागमती है और बागमती और ये कोसी नदी, ये सारे उत्तर दिशा से आकर मिलती है। और अगर दक्षिण दिशा से पूछता है तो दक्षिण से जान लीजिए, दक्षिण से आपका हो जाएगा सोन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए इस चीज़ को अच्छे से। सोन हो जाएगा, पुनपुन नदी है, फिर फल्गु है, ये सारे दक्षिण दिशा से आकर मिलते हैं, ठीक है। उत्तर दिशा से घाघरा हो गया, गंडक है, बूढ़ी गंडक है, बागमती और कोसी। दक्षिण दिशा से पूछे तो सोन, पुनपुन और फल्गु फल्गु नदी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नंबर एट, बताना है कि बिहार में टाल क्षेत्र का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, पटना से मोकामा तक। अब थोड़ा सा समझ लीजिए, देखिए बरसात के मौसम में जो नदी का जल है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एरिया में फैल जाता है, ठीक है, जिसमें कि बख्तियारपुर से जो क्यूल तक का जो एरिया है, तटबंध तटबंध रेखा जो है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फैल जाता है, जिससे क्या होता है कि एक विशाल मतलब कहिए कि जलमग्न जल वाला एरिया का निर्माण होता है। इसी भाग को जो है ये ताल क्षेत्र कहिए या टाल क्षेत्र कहिए कहा जाता है, ठीक है। तो ये कहाँ से, पटना से मोकामा तक का एरिया को माना गया है। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है, बिहार स्पेशल में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंदन का मैदान बिहार के किस भाग में स्थित है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा दक्षिण पूर्व बिहार, यानी कि ऑप्शन बी सही जवाब है, दक्षिण पूर्व बिहार में चंदन का मैदान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि मरुद्यान के बारे में ये किसे कहा जाता है, मरुद्यान से आप क्या समझते हैं। तो देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी है बिल्कुल सही जवाब, रेगिस्तान में हरियाली व जल वाला क्षेत्र। मतलब है जैसे रेतीले मैदान मैदान में दूर दूर तक कहीं पर भी पानी मतलब नहीं दिखता है और कहीं मतलब पानी कुछ कुछ एरिया में कुआँ मिल जाता है जो कि बहुत ज़्यादा गहरा होता है और वहाँ के आसपास का जो एरिया होता है वो हरियाली हरियाली जैसा फील होगा आपको, हरियाली दिखेगा। ऐसे ही जगह को मरुद्यान कहा जाता है। रेतीले मैदान में एरिया में दूर दूर तक कहीं पे जल्दी तो आपको मिलेगा नहीं, लेकिन जहाँ पे भी कुआँ वगैरह मिल जाए वहाँ का जो एरिया होता है वो काफ़ी हरियाली होने की वजह से उसी जगह को मरुद्यान नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलहवीं बिहार रेजिमेंट के commanding officer colonel Shri Santosh Babu को मरणोपरांत किस सैन्य सम्मान से सम्मानित किया गया? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी सही जवाब हो जाएगा, महावीर चक्र। देखिए संतोष बाबू जो हैं जून 2020 में यहाँ पर जो लद्दाख के गलवान घाटी में चीनी सैनिक से लड़ाई करते हुए, बहादुरी से मतलब लड़ते हुए शहीद हो गए थे, ठीक है। तो उन्हें ही मिला है कौन सा? महावीर चक्र। देखिए इस साल दो हज़ार ये पाँच वीर चक्र और तीन शौर्य चक्र दिया गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the lover boy of Bahal Bahawalpur के बारे में बताना है कि ये जो पुस्तक है ये किसने लिखी है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, राहुल पंडिता। देखिए the lover boy of Bahawalpur जो पुस्तक है ये राहुल पंडिता के द्वारा लिखा गया है। अब सवाल आ सकता है कि ये पुस्तक किस पे आधारित है, तो यह पुस्तक जो है ये पुलवामा वाला जो आतंकवादी वाला हमला हुआ था, पुलवामा पुलवामा आतंकी हमला, उसी पर आधारित है। नंबर थर्टीन है, बताना है कि छियासठवें फिल्म फेयर पुरस्कार जो कि आपका 2021 का 21 में मिला कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को मिला है। देखिए ऑप यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा थप्पड़, थप्पड़ को मिला है। इसके अगर निर्देशक पूछ लेते हैं कौन थे तो आपको बताना है अनुभव अनुभव सिन्हा नाम है उनका, ठीक है। देखिए और अगर पूछ लेता है कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, ठीक है, सर्वश्रेष्ठ एक्टर पूछता है आपसे तो इरफान खान आपको नाम ध्यान रखना है, इरफान खान को। और अगर पूछ ले कौन सा मूवी, तो अंग्रेजी मीडियम जो मूवी आया था उसके लिए मिला था, ठीक है, अंग्रेजी मीडियम के लिए मिला था। अब अगर सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री पूछती है तो आपको बताना है तापसी पन्नू, ठीक है, और उन वो किसके लिए, थप्पड़ मूवी के लिए ही मिला था, तापसी पन्नू को मिला था। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक अगर पूछता है तो ओम रावत को मिला था, ठीक है, इसको ओम रावत आप ध्यान ध्यान रखना है। और अगर मूवी पूछ ले ओम रावत जो है कौन सा मूवी मतलब निर्देशक थे, उनकी किस मूवी के निर्देशक थे, तो तान्हा जी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि हाल ही में अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं, तो 24 अप्रैल 2021 को ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी एन वी रमन्ना साहब बने हैं, ठीक है। इसके पहले अगर पूछ लेता है तो अरविंद बोबडे थे, ठीक है। अगर इनका कार्यकाल पूछ लेता है कब से कब तक का है तो ध्यान रखना है 24 अप्रैल 2021 से लेकर 26 अगस्त 2021 तक, 2022 तक उनका कार्यकाल रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि Stockholm International Peace Research Institute द्वारा जारी वर्ष 2021 वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार हथियारों की खरीद या फिर कहिए आयात के मामले में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? दूसरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पहले नंबर पे अगर पूछता है कौन है तो पहले नंबर पर आपका हो जाएगा सऊदी अरब और सेकेंड पे भारत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस जिला में मेगा फूड पार्क बनाया जाएगा? फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक ABC ACADEMY के प्लेलिस्ट में आकर नहीं देखा तो एक बार आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा, काफ़ी सारा Practice Set अपलोड किया जा चुका है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी बिल्कुल सही हो जाएगा, मुजफ्फरपुर। ध्यान देंगे कि केंद्र सरकार के द्वारा भारत में टोटल बयालीस मेगा फूड पार्क बनाया जा रहा है, जिसमें से कि भागलपुर ज़िले में भी एक बन रहा है। और अगर पूछता है किस जगह पर, तो मोतीपुर जगह का नाम है, ठीक है, भाग मुजफ्फर मुजफ्फरपुर के मोतीपुर में बन रहा है, ये ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2020 के लिए बिहार का सर्वश्रेष्ठ थाना जो है वो किस थाना को चुना गया है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अरवल जिला में कुर्था थाना को 2020 का बेस्ट थाना चुना गया। और अगर 2019 का पूछ लेगा तो ये भी आपको ध्यान रखना है, 2019 का तो नालंदा का जो राजगीर थाना है उसे मिला है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा 2019 का, और 20 के लिए कुर्था यानी कि अरवल जिला में है उस थाने को बेस्ट थाना का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में सोनपुर मेला के अवसर पर आयोजित एक सभा में स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार की भूमि पर पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे क्या होगा? बी सही जवाब, बांकीपुर यानी कि पटना में हुआ था। इस सवाल को पहले भी काफ़ी बार बताया जा चुका है, इंपॉर्टेंट भी है। देखिए 1912 में हुआ था और ये कांग्रेस का अगर पूछ ले कैवा नंबर का तो सत्ताईसवां अधिवेशन था, ठीक है, सत्ताईसवां अधिवेशन था। अगर पूछ ले कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी तो यह भी आप जान लीजिए, नाम था उनका R N Mudholkar, R N Mudholkar उनका नाम था, इसकी अध्यक्षता में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2022 में अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जर्मनी में किया जाएगा, ठीक है। 2022 का जो जी सेवन अड़तालीसवां शिखर सम्मेलन होगा वो जर्मनी में होना है। और ये आ, जून में 2021 में जो हुआ है सैंतालीसवां शिखर सम्मेलन, उसका आयोजन कहाँ पर? तो यूके में हुआ था, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम में हुआ था, ठीक है। जी सेवन के सदस्य देश कौन-कौन से हैं, आप याद करना चाहें तो याद कर लीजिए, नहीं याद आ रहा हो तो आप सुनिएगा ध्यान से। देखिए Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका, ये सात हैं जी सेवन देश के ये सदस्य हैं।
नंबर ट्वेंटी फ़र्स्ट है कि शेर शाह ने पटना को कब बिहार की राजधानी बनाया? 1541, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही। 1541 में शेर शाह ने पाटलिपुत्र को बिहार की राजधानी बनाया था। आपको पता होना चाहिए कि पंद्रह सौ उनचालीस का जो युद्ध हुआ था, जो चौसा का युद्ध था, और 1540 का जो था इसका बिलग्राम का युद्ध, इस दोनों युद्ध में शेर शाह ने किसको हराया था? ये सवाल पूछता है तो हुमायूं को हराया था दोनों युद्ध में, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि तुगलक काल में बिहार की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिहार शरीफ थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान पटना कॉलेज, यहाँ पे किसी लिखा हुआ है तो यहाँ पे किस होगा, ठीक है। वर्तमान पटना कॉलेज किस यूरोपीय कंपनी की फैक्ट्री थी? ब्रिटेन, पुर्तगाल, डच या फिर फ्रेंच? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, डच का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि प्रसिद्ध नर्तकी आम्रपाली का संबंध किस नगर से था? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वैशाली से भी संबंधित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्राचीन ग्रंथ में पहली बार वर्तमान बिहार के भौगोलिक क्षेत्र की चर्चा मिलती है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए लगभग 800 ईसा पूर्व में मतलब रचा गया था ये शतपथ ब्राह्मण में पहली बार वर्तमान बिहार के भौगोलिक क्षेत्र का चर्चा मतलब पता चलता है। अथर्ववेद में आपको पता होना चाहिए कि अथर्ववेद में काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसीलिए ये बताया जा रहा है, समझिएगा। अथर्ववेद में बिहार के लिए कौन सा शब्द पूछे अगर तो यहाँ पे देखिए व्रात्य शब्द का यूज किया गया था। और आ, ये ऋग्वेद में ऋग्वेद में बिहार को कीकट प्रदेश कहा जाता था, ठीक है, कीकट प्रदेश कहा जाता था। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि निम्न में से कौन सी रसायन मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रूप से पाई जाती है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एरिथ्रिन पाया जाता है। समझिएगा, एक जो आपका ये मच्छर वाला जो क्वाइल, मच्छर का जो क्वाइल आता है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है क्वाइल, तो इसमें जो प्रयोग होने वाला मतलब जो होता है ना, उसे आप क्या कहते हैं, एलिथ्रिन का एक वो बीजीय पौधा होता है, ठीक है, उसी वो पाया जाता है किसमें, मच्छर जो मच्छर भगाने वाला जो क्वाइल आता है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के कुल भाग का कितना हिस्सा ऑक्स कितने हिस्से में ऑक्सीजन होता है?
देखिए, पता होना चाहिए आपको मानव शरीर में छः तरह का तत्व पाए जाते हैं, जिसमें से कि आपका सबसे पहले आपका ऑक्सीजन हो जाएगा, ठीक है, देखते चलिए, ऑक्सीजन है, अगर पूछ ले कि कितना परसेंट, तो ऑक्सीजन आपका होता है पैंसठ परसेंट, ठीक है। फिर आपका हो जाएगा ऑक्सीजन के बाद आ, कार्बन, कार्बन कितना होता है तो अठारह परसेंट कार्बन होता है, ठीक है। हाइड्रोजन अगर पूछता है तो हाइड्रोजन आपका ये दस परसेंट हाइड्रोजन होता है। और आपका जैसे नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन कितना तीन परसेंट होता है आपका। फिर क्या बच रहा है, कैल्शियम और फास्फोरस बच रहा है, ठीक है। कैल्शियम आपका हो जाएगा वन पॉइंट फोर परसेंट और फास्फोरस अगर पूछता है तो फास्फोरस होता है आपका वन पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। फास्फोरस एक दशमलव एक, कैल्शियम आपका हो जाएगा कितना एक दशमलव चार, तीन परसेंट होता है नाइट्रोजन। उसके बाद हाइड्रोजन आपका हो जाएगा कितना दस परसेंट, कार्बन है आपका अठारह परसेंट और ऑक्सीजन हो जाएगा पैंसठ परसेंट। तो इसमें क्या पूछा है आपसे, oxygen, oxygen option number D में दिया हुआ है पैंसठ परसेंट है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फास्फोरस का कौन सा अपरूप अंधेरे एवं वायु में रखे जाने पर स्वतः जल उठता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा श्वेत फास्फोरस। समझेंगे कि वायु में रखने पर ये ना, मतलब अंधेरे में श्वेत फास्फोरस को अगर आप वायु की में रखेंगे तो उसमें से पीला और हरा कलर का प्रकाश आने लगता है, ठीक है। जिसकी गंध अगर पूछ ले किस तरह की होती है तो आपको लहसुन के जैसा फील होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा H two S O four की मात्रा, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल की मात्रा सबसे ज़्यादा कितना, तो सेवेंटी परसेंट होता है। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, बताना है कि सांस लेने और छोड़ने की क्रिया के दौरान कौन सी गैस की मात्रा प्रभावित नहीं होती है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब, नाइट्रोजन प्रभावित नहीं होती है। फ्रेंड्स sixty seventh BPSC के लिए अभी आपने टॉप थर्टी क्वेश्चन देखा, सिक्सटी सेवन bpsc और Cdpo जो कि आपका दोनों 2022 में होना है, इसके लिए आपने टॉप थर्टी क्वेश्चन देखा। आशा करता हूँ कि क्लास आपको देखकर अभी अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज के इस क्लास से हेल्प मिला होगा, अगर आपको अभी तैयारी करना है तो आज ही आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक करके ही जाइएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिए ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स.